जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी को KP study point YouTube channel पर। तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं SSB SSB कांस्टेबल ट्रेडमैन भर्ती जो 1522 पदों पर निकल कर आया था उसके फिजिकल टेस्ट को लेकर, यानी कि उसका एडमिट कार्ड कब तक आएगा और उसका फिजिकल टेस्ट में क्या-क्या होगा। और आप में से काफ़ी स्टूडेंट पिछले वीडियो में कमेंट किए थे, जैसे कि आप सभी को पता है कि आज से दो दिन पहले आप सभी के लिए SSB को लेकर एक वीडियो बनाए हुए थे, जिसमें से काफ़ी स्टूडेंट ये कमेंट किए हैं कि क्या ट्रेड टेस्ट, जो आपका ट्रेड टेस्ट होने वाला है 1522 पदों पर जो भर्ती निकला था, उसमें ट्रेड टेस्ट क्या सभी पोस्ट पर होगा, यानी सभी पोस्ट का होगा या सभी पोस्ट का नहीं होगा। तो सबसे पहले आपको बता दें कि जिस जिस वैकेंसी में, यानी जिस जिस पोस्ट पर एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट मांगा गया था, जैसे कुक, बार्बर, इसके अलावा वेटर कैरियर और कांस्टेबल ड्राइवर, काफ़ी सारे पोस्ट थे। तो अगर आप एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट जिस जिस पोस्ट में मांगा गया था उसमें आपका ट्रेड टेस्ट होगा। लेकिन यहाँ पे वर्टिनरी पोस्ट को लेकर, वर्टिनरी पोस्ट को लेकर सभी पोस्ट पर जो है एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट मांगा गया था और वर्टिनरी पर नहीं मांगा गया था। तो आपको बता दें कि जो वर्टिनरी का ट्रेड टेस्ट है, यहाँ पे भर्ती, वर्टिनरी का जो आपका ट्रेड टेस्ट है, ये इसका ट्रेड टेस्ट होने की संभावना काफ़ी कम है, क्योंकि इसमें एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आपसे नहीं मांगा गया है। और आज से चार मंथ पहले ये वैकेंसी निकल कर आया था, आप सभी को पता है। लेकिन वर्टिनरी पोस्ट में कुछ जो है पंगा हो गया था, जिस कारण से ये पोस्ट को फिर से रीओपन जो है अप्लाई कराया गया था, जिसका लास्ट डेट 20 दिसंबर तक था, जो कि डेट समाप्त हो चुका है। तो आपका वर्टिनरी जो पोस्ट है, वर्टिनरी पोस्ट पर जो है आपका ट्रेड टेस्ट होने की संभावना काफ़ी कम है, क्योंकि इसमें एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आपसे नहीं मांगा गया है, इसलिए आपका ट्रेड टेस्ट भी इसमें नहीं होगा। और आप सभी को बता दें कि इसके अलावा जो कांस्टेबल ड्राइवर है, कुक है, बार्बर है, इसके अलावा जो सफाई वाला पोस्ट है, तथा इसके अलावा भी जैसे वाटर कैरियर है, वेटर है, तो ये सभी का जो है आपका ट्रेड टेस्ट होने वाला है, जो कि ट्रेडमैन के अंतर्गत है। इसके बाद आप में से कुछ स्टूडेंट पूछे थे कि जो ये वैकेंसी है इसमें ट्रेड टेस्ट हमारा कब होगा, यानी कि फिजिकल टेस्ट के बाद या Written exam के बाद या मेडिकल टेस्ट के बाद। तो ये भी आज की इस वीडियो में आपको ऑफिशियली नोटिफिकेशन में बताएंगे। साथ ही साथ आपको बता दें कि जो आपकी एडमिट कार्ड है, आपकी SSB की जो ट्रेडमैन की एडमिट कार्ड है, वह काफ़ी जल्द रिलीज होने वाला है। और मैंने आपको कुछ दिन पहले बताए थे कि मार्च में रिलीज होगा, लेकिन मार्च में रिलीज नहीं होगा। आपका जो है जनवरी के लास्ट वीक में जो है जनवरी के लास्ट वीक, जनवरी के लास्ट वीक में जो है कंफर्म है कि आपका जो है एडमिट कार्ड चले आएगा। और आपको बता दें कि अभी जो है आपके SSB के ऑफिशियली वेबसाइट पर आप सभी यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पे डाउनलोड एडमिट कार्ड जो है, click here to download admit card for written exam for the post of head constable ministerial, यानी कि हेड कांस्टेबल की एक वैकेंसी आया था काफ़ी दिन पहले, तो उसका जो है यहाँ पे Written exam का डेट निकाला गया है। जैसे यहाँ पे हम देखिए क्लिक करते हैं एडमिट कार्ड पर, तो यहाँ पे हेड कांस्टेबल को आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड भी यहाँ पे रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड डाल के आप हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ पे आप सभी एक देख भी सकते हैं, यहाँ पे एक स्क्रीनशॉट आप सभी को दिखा देते हैं। यहाँ पे तीन जनवरी को जो है, जनवरी में तीन तारीख को, तीन जनवरी 2021 को इनका जो है एग्जाम है। आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं जो हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का है। तो इसी तरह आपका भी Written exam, जो भी स्टूडेंट 1522 पदों पर फॉर्म अप्लाई किए हैं और वेटरनरी पोस्ट पर भी जो अभी अप्लाई किए हैं, इनका एग्जाम जो है आपको इसी तरह से इसके ऑफिशियली वेबसाइट पर एडमिट कार्ड का लिंक जारी किया जाएगा, जिसमें आपको रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड डाल को आपको चेक करना होगा कि आपका जो है कहां पर फिजिकल होने वाला है, यानी कि लोकेशन आपको बता दिया जाएगा और डेट। तो आप सभी वेट कीजिए, जनवरी के फर्स्ट वीक, जनवरी के लास्ट वीक तक आपकी एडमिट कार्ड आने की पूरी तरह से संभावना है। तो दोस्तों आप सभी को बता दें, सबसे पहले यहाँ पर देखिए जो आपकी एलिजिबिलिटी कंडीशन में बताया गया था कि आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट ड्राइवर में भी मांगा गया था, इसके अलावा लेबोरेटरी असिस्टेंट में भी मांगा गया था, लेकिन जो हमारी वेटरनरी पोस्ट को लेकर यहाँ पे एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट मांगा गया था उसे बाद में कैंसिल कर दिया गया। यानी कि फिर से जब इसका री ओपन फॉर्म अप्लाई हुआ था 21 नवंबर से लेकर 20 दिसंबर 2020 तक, तो उसमें जो है इसका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं मांगा गया था, यानी कि ये जो है नहीं मांगा गया था, केवल टेंथ पास ही इसे अप्लाई कर सकते थे। तो आप सभी इस फॉर्म को जरूर अप्लाई किए होंगे, तो आप सभी को पता होगा इसमें एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट की कोई ज़रूरत नहीं था। तो यहाँ पे देखिए इसी पोस्ट का जो आपकी वेटरनरी पोस्ट है, इसी का ट्रेड टेस्ट नहीं होगा, इसी का ट्रेड टेस्ट जो है आपका नहीं होगा, क्योंकि इसमें एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं मांगा गया है, तो फिर ट्रेड टेस्ट होने की कोई संभावना ही नहीं है। इसके बाद देखिए जो ये सभी पोस्ट थे जैसे कि कारपेंटर, प्लम्बर एंड पेंटर, तो ये सभी में आपका होगा ट्रेड टेस्ट। इसके अलावा जो कांस्टेबल कुक की है, वाशरमैन, बार बार सफाई वाला, water carrier, waiter, tailor, gardener and cobbler, ये सभी का आपका होने वाला है, यानी कि ट्रेड टेस्ट होगा। तो आप सभी ट्रेड टेस्ट की भी तैयारी करते रहिए, क्योंकि मैंने आपको सभी को इस पर एक वीडियो, पिछले वीडियो बनाकर देख दिए थे, जैसे कि एक सप्ताह पहले, जिसमें आप सभी को बताए थे कि ट्रेड टेस्ट के अंतर्गत क्या-क्या वहां पे कराया जाएगा। यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं, देखिए आपको बता दें कि आपके पास आपके पास लगभग अभी एक महीना टाइम है, यानी कि 30 दिन आपके पास टाइम है, 30 से 35 दिन के आसपास, क्योंकि जनवरी के लास्ट वीक या फरवरी के फर्स्ट वीक में कंफर्म है कि आपका जो है फिजिकल टेस्ट होने वाला है। तो इसलिए आप सभी यहाँ पे 4.8 किलोमीटर जो रनिंग है 24 मिनट में, इसकी जो है आप रनिंग की तैयारी सबसे पहले करें, क्योंकि रनिंग आपका क्लियर होगा उसके बाद ही नेक्स्ट प्रोसेस इसमें लिया जाएगा। तो इसलिए आप सभी सबसे पहले अगर आप मेल कैंडिडेट है तो 4.8 किलोमीटर रनिंग जो है 24 मिनट में आपसे कराया जाएगा। तो ये आप सभी इसकी तैयारी सबसे पहले करें। अगर आप सभी दौड़ नहीं रहे हैं तो दौड़ना शुरू कर दें, क्योंकि आपके पास टाइम काफ़ी कम है। और अगर आप फीमेल कैंडिडेट है तो 2.4 किलोमीटर 18 मिनट में आपको रनिंग करना है। तो अगर आप सभी इसकी तैयारी आज से ही शुरू कर देते हैं, अगर आप रनिंग स्टार्ट नहीं किए हैं तो आज से स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि टाइम जो है काफ़ी कम आपके पास बचा हुआ है। ये सबसे पहले होगा। इसके बाद देखिए यहाँ पे कांस्टेबल के लिए 170 सेंटीमीटर आपसे हाइट मांगा जाएगा और यहाँ पे काफ़ी सारे राज्य को छूट दिया गया था, तो ये सभी आप सभी को पता होगा पहले से, फॉर्म जब आप अप्लाई किए होंगे उस समय। और इसके अलावा असिस्टेंट एंड वेटरनरी, देखिए वेटरनरी और लेबोरेटरी असिस्टेंट का जो भी स्टूडेंट फॉर्म अप्लाई किए हैं, तो वेटरनरी को तो काफ़ी सारे स्टूडेंट फॉर्म अप्लाई किए हैं क्योंकि इसमें एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं मांगा गया था, तो इसका 170 सेंटीमीटर आपसे हाइट मांगा जाएगा। तो अगर आपका 170 सेंटीमीटर से हाइट कम है तो आप नहीं जाना वहाँ पर, क्योंकि वहाँ पे आपको जो है सिलेक्शन नहीं होगा। 170 सेंटीमीटर हाइट होना ही चाहिए। इसके बाद जो आपकी वैकेंसी थी यहाँ पे कांस्टेबल ट्रेडमैन की थी, तो कांस्टेबल ट्रेडमैन के लिए आप सभी को बता दें, कांस्टेबल ट्रेडमैन के लिए जो आपकी पोस्ट थी, जैसे यहाँ पे देखिए carpenter, plumber, painter, cook, washerman, barber, सफाई वाला, तो मेल के लिए एक सौ सड़सठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर है और फीमेल को एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर, और कुछ स्टेट को जो है यहाँ पे छूट दिया गया था। तो अगर आप ट्रेडमैन के लिए अप्लाई किए हैं तो एक सौ सड़सठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर होना चाहिए और फीमेल को एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर। तो आप सभी अपनी हाइट भी एक बार चेक कर सकते हैं, अगर हाइट कम है तो आप वहाँ पे आपका सिलेक्शन नहीं होगा। तो यहाँ पे इसके बाद जो आपका होगा रिटेन एग्जामिनेशन होगा। देखिए रिटेन एग्जामिनेशन में यहाँ पे दो घंटा का आपका टाइम रहेगा, यानी यहाँ पे देख सकते हैं फॉर ऑल टू आवर्स और will be सौ मार्क्स, सौ multiple choice objective type questions. तो यहाँ पे, यहाँ पे देख सकते हैं ये सभी सौ क्वेश्चंस जो रहेंगे, यानी सौ प्रश्न आपका रहेगा और जो आपका टाइम है सौ प्रश्न सौ, और यहाँ पे टाइम आपका एक सौ बीस मिनट रहेगा।
120 मिनट यानी कि दो घंटा। और आपका सौ क्वेश्चन रहेगा जिसमें से मैथमेटिक्स रहेंगे। यहाँ पे सिलेबस भी आप सभी देख लीजिए, जनरल नॉलेज, मैथमेटिक्स, रीजनिंग और यहाँ पे जनरल इंग्लिश या हिंदी। तो जो भी आप सेलेक्ट किए होंगे आपको पता होगा। हिंदी में अगर आप चाहते हैं हिंदी का तो हिंदी आपको मिलेगा, हिंदी या इंग्लिश कोई भी आपको एक इसमें से मिलने वाला है। इसके बाद यहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन एंड स्किल टेस्ट होगा। तो देखिए डॉक्यूमेंटेशन के बाद ही आपका स्किल टेस्ट लिया जाएगा जो कि ट्रेड टेस्ट है, और ये जो है आपका लास्ट में होने वाला है ट्रेड टेस्ट। उसके बाद आपका फाइनल मेरिट लिस्ट आएगा। और यहाँ पे देखिए डॉक्यूमेंट टेस्ट के बाद अभी आपका जो है मेडिकल टेस्ट होने वाला है। यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं डॉक्यूमेंटेशन एंड स्किल टेस्ट, और उसके बाद जो है आपका मेडिकल एग्जामिनेशन यहाँ पे कराया जाएगा। तो मेडिकल एग्जामिनेशन सबसे लास्ट में होगा और डॉक्यूमेंट टेस्ट आपका जो है, डॉक्यूमेंट यहाँ पे बोल रहे हैं ट्रेड टेस्ट जो है आपको रिटन एग्जाम के बाद कराया जाएगा। तो पहले पहले आपका पीटी और पीएसटी होगा। इसके बाद जो आपका होने वाला है यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं पीटी पीएसटी सबसे पहले, इसके बाद आपका रिटेन होगा, इसके बाद आपका डॉक्यूमेंट चेक होगा, इसके बाद आपका ट्रेड टेस्ट होगा। और ट्रेड टेस्ट होने के बाद जैसे फर्स्ट ये होगा, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, और ट्रेड टेस्ट के बाद आपका यहाँ पे मेडिकल होगा, मेडिकल होगा और इसके बाद आपका फाइनल मेरिट बनेगा। तो ये आपका सभी होने वाला है सिलेक्शन प्रोसेस में। तो आई होप आप सभी समझ गए होंगे। अगर आप और कुछ भी पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और अगर आप सभी चाहते हैं कि इसकी जो सिलेबस है यानी कि जो इसके प्रीवियस ईयर्स के प्रश्न हैं तो उसका भी मैं वीडियो आप सभी को इस चैनल पर बना देंगे अगर आप सभी कमेंट में पूछते हैं तो। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।